अध्यालो दोस्तों तो आपको इस वीडियो के माद्यम से बता जाएगा आपके भी ए फिफट समेश्टर एजुकेशन के जो पेपर है एजुकेशन का फर्स्ट पेपर यानि कि इसमें दो-तीन पेपर होते हैं लास्ट येर में तो भी ए थार्ड येर फिफट समेश्टर educational assessment तो इसमें पहला आयने कि लाती लगूतरी question है तो इसमें पहला question दिया गया है तो यह model paper है आपको एक जाम देने से पहले इन सभी model paper को तयार कर लाना है आपके पास यदि book होगा या series होगा तो इसमें इन सभी छोटे-छोटे topic को tick कर लेना है तो कोई question आपको series में मिल जाएंगे कोई question आपको book में मिल जाएंगे ठीक है जिन नहीं तो आप इन question को google पे search करके आप उसका answer निकाल के नोट्स में बना के याद कर सकते हैं ठीक है तो चलिए question को शुरू करते हैं तो पहला question दिया है आकलन को परभासित करना है अती लगुत्री में आपको पहला कोशंद्या है आकलन को परभासित करना है आकलन क्या है उससे हमें परभासित करना है अगला question ब्यक्तित तो क्या है तो ब्यक्तित तो क्या है ब्यक्तित के बारे में हमें बताना है तो क्या है थर्ड नामन कुशन मापन के दो इस्थरों के नाम लिखना है क्या है मापन के दो इस्थरों के नामन लिखना है आगे कुशन बुद्धी क्या है बुद्धी के बारे में हमें बताना है तो नेश्ट कुशन ब्यक्तिगत पर इच्छड से आप क्या समझते हैं इसक यहां पर दिया है मापन तथा मुल्यांकन में हमें क्या अंतर है यालिकि मापन तथा मुल्यांकन में क्या अंतर है उसके बारे में बताना है Next question क्या है मानसिक तथा बौधिक बापन में क्या अंतर है मानसिक और बौधिक मापन में हमें क्या अंतर है उनको बताना है मानक क्या है इस पस्ट करना क्या है मानक क्या है इस पस्ट कीजिए तो मानक क्या है आपको इस पस्ट करना इसके बारे में बताना है उपलब्धी से आप क्या समझते हैं चोथा नमर कोशन ने दिया है उपलब्धी से आप क्या समझते हैं उपलब्धी के विभिन कारणों का उल्ले करना है या उनकी विवेचना करना है ठीक है साब्दिक्त था मौखिक बुर्धी परिच्छर क्या होते हैं इनके बारे में आपको बताना है इनके कुल इंपोर्टन टापिक है इनके पहले इन सभी टापिक को याद कर लेना है नेक्स्ट कोशन है ब्यक्तिगत मापन की प्रचेपर प्रविधी क्या है ब्यक्तिगत मापन की प्रचेपर प्रविधी के बारे में आपको उल्ले करना है या बताना है आगे कोज़न है नेश्ट कोशन दिया है अभी छमता की किनी दो विश्यस्ताओं का उल्ले करना है तो गाइस यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सस्क्राइब जरूर करिएगा हमारे चैनल पर आपको जबी तरह के वीडियो उपलद है तो इसमें आपको ग्रेजुएसन से रिलेटेड जनकारी मिल रही है तो यहाँ पर यहाँ है पहला कोशन मुल्यांकन से आप क्या समझते हैं सन रचनात्मक तथा योगात्मक मुल्यांकन में अंतर बताना है तो मुल्यांकन से हम क्या समझते हैं उसके बारे मताना है साथ ही में सन रचनात्मक जो सन रचनात्मक मुल्यांकन होता है और उगात्मक मुल्यांकन है उनके बारे में अंतर बताना है आगे कोशन है तो दिर गुतरी में के वाल आपको दो कोशन करने होंगे का वंच का वंधिक्यापन कीजी यहाएंनिकि मनों विज्ञानिक जो परिछष है उसको हमें परिभाज़ित करना है और कुझतम परिचचर की मुखि पिस्दशताओं का उलेख करना है कोस्टन नमर तीसराज में दिया है कोस्टन नमर चौथा किय guiding है ब्यक्तिगत क्या है इसके प्रकारों का उलेख करते हुए ब्यक्तित्व को प्रफाषित करने वाले कारकों की व्याचना करना है तो इतना बड़ा question है आपको answer भी पड़ा लिखना होगा क्योंकि यह हद्दिर कुत्री question है तो यह थे model paper आपके भी यह 3rd year 5th semester education के महाद पूर इपार्टन question है तो आप एक जान देने से पहले इन सभी question को तयार कर लिजिए बाकी मिलते हैं आपको next video में यदि चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe करना न भूले चलिए next video मिलते हैं आपसे दन्यवाद